जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, बहुत सारे भक्तों ने ये सुन रखा होगा कि हनुमान जी का कोई रुद्र मंत्र भी है, तो उस मंत्र को कैसे सिद्ध किया जाए, क्या करना चाहिए, हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा सदैव आपके परिवार पर बने और मेरी माई जगत जननी की कृपा सदैव आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। हनुमान जी का रुद्र मंत्र कहा जाता है उसे, और हनुमान जी का जो रुद्र मंत्र होता है बड़ा ही प्रकाशमय होता है और उसका प्रभाव भी बहुत शीघ्र प्राप्त होता है। लेकिन अगर आपका उद्देश्य जो है उचित हो, अगर आपका उद्देश्य उस मंत्र को जगाने का उचित हो, समय उचित हो और आप हनुमान जी को ये लगा लो उनकी कृपा को अगर आप समझने लग गए हो तो, तो ही आप उस मंत्र को जगा सकते हो। वो मंत्र में छुपी है अपार कृपाएं। लगातार इस मंत्र का जाप करने से आपके ऊपर सदैव कृपा बनती है हनुमान जी बाबा की, और हनुमान जी की रुद्र शक्तियां, वीर शक्तियां आपके सदैव आपका साथ देती है। और आप अपने धर्म के प्रचार के लिए, जग के कल्याण के लिए और लोगों को रोग मुक्त के लिए भी इस मंत्र का कार्य आप करवा सकते हो। और इससे आप किसी को झाड़ा भी लगा सकते हो, किसी का भूत प्रेत तंत्र मंत्र करा कराई ये सब चीजें झड़ती हैं। लेकिन कब? जब ये मंत्र अपनी सही जगह पर आ जाता है और सही जब आपको इस मंत्र को चलाने का अद्भुत ज्ञान होता है। सबसे पहली बात, हनुमान जी की इस मंत्र में इतनी शक्तियां क्यों हैं? क्योंकि हनुमान जी का यह मंत्र रुद्र रूप में है। जब कहते हैं कि हनुमान जी शंकर भगवान के ग्यारहवें रुद्र अवतार हैं और उस रुद्र अवतार में हनुमान जी का इस मंत्र को एक तांत्रिक मंत्र भी कहा जाता है, तंत्र विद्या का मंत्र भी कहा जाता है, प्रकोप रूपी मंत्र भी कहा जाता है। इस मंत्र में अपार शक्तियां छुपी होती हैं। इस मंत्र को चलाने के लिए करना किस प्रकार से है, जिस प्रकार से माता का नवार्ण मंत्र है उसी प्रकार से हनुमान जी का यह रुद्र मंत्र है। इस रुद्र मंत्र में शक्तियां क्यों हैं? इस रुद्र मंत्र हनुमान जी है मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम, उनके इष्ट देव हैं। हर कार्य को मर्यादा में रहकर करते हैं। लेकिन एक बात याद रखना, कहते कि सत्य सनातन धर्म के अंदर शास्त्र और शस्त्र दोनों में आग के डंडे का ही गैप है। अगर हनुमान जी ने गधा को धारण कर रखा है तो ऐसी बात नहीं है कि हनुमान जी उस गधा को कभी उठाते नहीं है, लेकिन कब उठाते हैं? जब उनके भक्तों पर विपता आती है, जब उनके भक्त बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, तंग हो जाते हैं, सामने वाला व्यक्ति जो है मानता नहीं है, आपका बार बार शोषण करता है, बार बार आपको परेशानियां करता है, बार बार आपको टॉर्चर करता है, तब मजबूरन हनुमान जी को उस गदा रूपी रुद्र मंत्र को भी उठाना चाहिए आपको भी। क्यों? क्योंकि उससे हनुमान जी का जो क्रोध है अपने आप ही बाबा आपकी शत्रु का स्तंभन कर देंगे। मंत्र क्या है? मंत्र है हम हनुमते रुद्रात्मकाय हुं फट स्वाहा। इस मंत्र का जाप जो है दिव्य जाप है। इस मंत्र को हम थंबनेल पर भी लिख देंगे, आप उस मंत्र को वहां से भी उतार सकते हो। इस मंत्र के कम से कम सवा पांच लाख जाप करने होते हैं। सवा पांच लाख मंत्र के जाप करने हैं। 41 डेज का समय होता है। रुद्राक्ष की माला का प्रयोग होता है, कुशा का आसन होता है, लाल कपड़ा रखना पड़ता है, लंगोट और ब्रह्मचारी रहना पड़ता है। और जो जब मंत्र आप किसी भी दैविक मंत्र का जाप करते हो तो आपको अपनी बॉडी का संतुलन बनाकर रखना पड़ता है, ना ज्यादा गर्म ना ज्यादा ठंडा, ना अंदर ना बाहर, अंदर भी क्या है बाहर भी क्या है, किसी की निंदा नहीं, किसी अंदर अहंकार ना होना चाहिए, आपके अंदर मलिनता नहीं होनी चाहिए। भोजन सात्विक विचारों का भोजन ग्रहण करना पड़ता है। मंत्रों के द्वारा हनुमान जी के वीर आते हैं, आपकी रक्षा करते हैं। अपने गुरु का आशीर्वाद लेकर इस मंत्र को धारण कीजिए और किसी भी उक्त पूर्णिमा के दिन या किसी भी मंगलवार के दिन आप इस मंत्र को उठाइए। 41 डेज तक आप इस मंत्र का जाप कीजिए। और कहते हैं कि नवरात्रि का जो समय होता है बहुत ही ज्यादा शुभ होता है। किसी भी मंत्र को अगर आपको उठाना हो, सबसे उपयुक्त सबसे शक्तिशाली जो समय है वो नवरात्रि का है। नवरात्रि में सभी शक्तियां जो हैं बलवान होती हैं। Shivratri के अंदर भी सभी शक्तियां बलवान होती हैं। आप इस मंत्र को Shivratri से भी उठा सकते हो और उसके बाद आप हनुमान जन्मोत्सव पे भी उठा सकते हो, रामनवमी से भी उठा सकते हो। मंत्र में है अपार शक्ति। अगर आप इस मंत्र का जाप करते हो आपके पास अतुलित बल की कृपा उत्पन्न होने लग जाएगी। आपके अंदर अहंकार की बू जो है वो आपको त्यागनी पड़ेगी। अपने क्रोध पर आपको नियंत्रण रखना पड़ेगा। जो मैं बोल रहा हूं शुरू में कि संतुलन क्या होता है, ना ज्यादा गर्म ना ज्यादा ठंडा, ना ना काहू से वैर, ना काहू से प्रीति, ना तो आपको नीम की तरह कड़वा होना पड़ेगा, ना गुड़ की तरह मीठा होना पड़ेगा, क्योंकि हनुमान जी का रुद्र शक्तिशाली मंत्र जाप कर रहे हो आप। और इस मंत्र में इतना तेज है, थोड़े ही समय बाद आपको ऐसे ऐसे अनुभव होने लग जाएंगे, आप खुद हैरान हो जाओगे कि इस मंत्र के अंदर अपार शक्ति छुपी हुई है। हनुमान जी का इस मंत्र का जाप जो है आप कीजिए और सवा पांच का दशांश हवन भी अनिवार्य होता है। जो हवन का करना होता है वो पंचमेवा का करना होता है, उसमें गुल्लर की लकड़ी और नीम की लकड़ी और साथ में शमी की लकड़ी का भी प्रयोग होता है जब हवन की प्रक्रिया होती है। मंत्र को तभी किसी भी मंत्र को जाप करने से पहले आपको पहले अपने आप का संतुलन भी बनाना बहुत जरूरी है। ये मैं हर वीडियो में बोलता हूं, जब तक संतुलन नहीं बनेगा तब तक कोई भी मंत्र, हम किसी मंत्र को उठा लेते हैं। मैं मैंने पीछे एक वीडियो बनाई है कि कई बार हम मंत्रों का जाप करते हैं तो उसका हमें साइड इफेक्ट भी किस प्रकार से होता है। जब तक संतुलन नहीं बनेगा तब तक मंत्र की कृपा भी उत्पन्न नहीं होती है। तो इस मंत्र से आपको अपार शक्तियां प्राप्त हो सकती हैं। कई बार क्या होता है कि हमारे वो कहने हैं, पुराने बुजुर्गों की कहावत है कि बगल में छोरा और शहर में ढिंडोरा। तो कहने की बात है कि हमारे ग्रंथों में सब प्रकार की शक्ति है। जिस प्रकार से हनुमान चालीसा में भी शक्ति है, बजरंग बाण में भी शक्ति है, लेकिन शक्ति का सही उपयोग सही समय के अनुसार किया जाए, समय पर उस शक्ति को जगा दिया जाए तो वो अपार कृपा को भी प्राप्त कर लेता है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, हनुमान जी आपका कल्याण करें। जय माता।